आज वीडियो में हम simple neck cutting करना सीखेंगे, जो नॉर्मली हम गले लगाते हैं बिल्कुल ही सिंपल, वो हर डिजाइन के हम कटिंग करना सीखेंगे। उसके लिए हम नेक के लिए हम देखिए इस टाइप की पेपर कैनवस का यूज करते हैं, इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है। बुकरम के अकॉर्डिंग भी इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। इसमें एक तरफ पेस्टिंग रहती है तो हम प्रेस से चिपका भी सकते हैं, तो मोस्टली हम पेपर कैनवस का ही यूज करते हैं। करना स्टार्ट करते हैं। पहले आप अखबार पे कटिंग करना सीखें, पेपर पे, सिंपल पेपर पे आप कटिंग करना सीखें, उसके बाद आप बुकरम पे कटिंग करें। इससे पेपर कैनवस की चौड़ाई हमने ली है एट इंच। इंच को ऐसे करके हम डबल कर देंगे। नेक की लंबाई लेंगे हम सेवन इंच, सात इंच लेंगे। नॉर्मली जो हम नेक बनाते हैं तो उसकी लंबाई हम सेवन इंच लेंगे। आप सेवन पॉइंट फाइव ले सकते हैं। जो सिंपल नेक की हम लंबाई लेते हैं फ्रंट नेक की, एट भी ले सकते हैं, सिक्स पॉइंट फाइव आप ले सकते हैं। बट जितना आपने नेक तैयार करना है उससे हाफ इंच हमने ज्यादा लेना है, क्योंकि ऊपर हमारा आधा इंच चला जाता है, तो हम सात इंच पे निशान लगाएंगे। नॉर्मल जो नेक रहता है, जो भी आपके नॉर्मल नेक की चौड़ाई हो, टू पॉइंट फाइव हम लेंगे। आप थ्री इंच भी ले सकते हैं, मैंने टू पॉइंट फाइव ली है नॉर्मल नेक। नीचे से भी सेम हम टू पॉइंट फाइव लेंगे। इन निशानों को आपस में ऐसे मिला देंगे। देखिए टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव, लंबाई सेवन इंच। इस टाइप में हमने स्क्वायर में ये निशान हमने ड्रॉ कर दिया है। इससे ही हमने सभी पेपर पे भी निशान लगा लिए हैं, ताकि मैं सब ज्यादा से ज्यादा आपको neck design cutting करना समझा पाऊं। सबसे पहले हम राउंड neck cutting करना सीखेंगे। तो ये स्क्वायर में हमने ड्रॉ कर दिया है। अभी हम एक इंच का निशान लगाएंगे, एक या पौने इंच का हम निशान लगाएंगे, और इस निशान को यहाँ से ऐसे करके हम गोलाई में ड्रॉ कर देंगे। देखिए गोलाई में हमने ड्रॉ कर दिया है। पौना इंच का बाहर की तरफ हम निशान लगाएंगे और कटिंग कर देंगे। कि राउंड नेक हमारा कट के रेडी हो गया है। बहुत ही अच्छी इसकी फिनिशिंग आई है। अब इसको हम साइड में रखते हैं, दूसरा neck cutting करेंगे। ये निशान मैंने पहले भी आपको बताया है कि हमने सभी निशान ऐसे लगा के रेडी कर दिए हैं। Two point five inch, two point five inch और लंबाई हमने ली है सेवन इंच। अभी हम ग्लास neck cutting करेंगे। ग्लास नेक के लिए हम क्या करेंगे, हमने टू पॉइंट फाइव ऊपर से लिया है, टू पॉइंट फाइव हमने नीचे नीचे से लिया है, तो हाफ इंच हम कम कर देंगे। देखिए हाफ इंच हमने कम कर दिया है। अभी इस निशान को ऊपर वाले निशान से मिलाएंगे। देखिए ऊपर वाले निशान से मिलाएंगे और कट कर देंगे।
उसे भी हम कट कर देंगे।
ग्लास नेक कट के रेडी हो गया है। वी ग्लास neck cutting करना सीखेंगे। लिए हम क्या करेंगे, एक इंच का निशान लगा देंगे यहाँ पे। एक इंच का हमने यहाँ पे निशान लगा दिया। थोड़ा सा हम यहाँ से निशान लगाएँगे टेढ़ा। देखिए, एक इंच का हमने सीधा निशान लगाया और दो पॉइंट का हमने यहाँ पे एक निशान लगाया। दो पॉइंट का हमने यहाँ निशान लगाया है और इस निशान को हम यहाँ से हम हाफ़ इंच छोड़ेंगे। यहाँ से हाफ़ इंच का हमने निशान लगाया और इस निशान को ऊपर वाले निशान से मिला देंगे। देखिए,
यहाँ पे हम सेम पौना इंच छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे। ये देखिए, पहले ये वाला हम कटिंग करेंगे, अभी हम यहाँ से कटिंग करेंगे और अभी हम जहाँ से हमने निशान लगाया है वहीं से सेम हम कटिंग कर देंगे। पौना इंच हम छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे। साइड से भी हम
वी ग्लास नेक कट के हमारा रेडी हो गया है। बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला डिज़ाइन और बिल्कुल सिंपल है। अभी हम पान नेक ड्रॉ करेंगे। देखिए, हाफ़ इंच हम यहाँ पे एक निशान लगा देंगे और इसको हम थोड़ा सा ऐसे करते हुए और हम इस लाइन में पान शेप में ड्रॉ कर देंगे। देखिए, हाफ़ इंच, पौना इंच का निशान हम बाहर की साइड से लगा देंगे।
जब भी आप नेक लगाएं कटिंग करके ही लगाएं, रेडीमेड नेक का यूज ना करें। अभी अंदर की साइड से हम कटिंग कर देंगे।
पान नेक हमारा कट के रेडी हो गया है। पॉइंट फाइव हमने यहाँ से लिया है, सेम हमने टू पॉइंट फाइव यहाँ से लिया है। अभी यहाँ से एक डेढ़ इंच का निशान लगा देंगे। देखिए, डेढ़ इंच का एक हमने निशान लगा दिया है, तो इस निशान में मिला देंगे।
ये हमारा डायमंड नेक है। बाहर की साइड से हम पौना इंच का निशान लगा देंगे। बाहर की साइड से पौना इंच का हम निशान लगाएंगे और ये हम डायमंड नेक की कटिंग कर देंगे।
देखिए, ये हमारा डायमंड नेक कट के रेडी हो गया है। अभी हम स्वीट हार्ट नेक कट करेंगे। कट करने के लिए हम सबसे पहले एक इंच का निशान लगाएँगे। देखिए, एक इंच का हमने निशान लगाया है और इस निशान को हम ऐसे गोलाई में मिलाएँगे। स्वीट हार्ट नेक कट कर रहे हैं। इस निशान को हम यहाँ से यहाँ तक ऐसे गोलाई में हम मिलाएँगे और ये वाले को भी हम हाफ़ इंच यहाँ पे निशान लगा देंगे। हाफ़ इंच का निशान लगा के हम इसको ऐसे ऊपर तक मिला देंगे। हाफ़ इंच का हमने निशान लगाया है और ऐसे गोलाई में हमने ड्रॉ कर दिया है। नीचे की साइड से भी हमने गोलाई में ड्रॉ कर दिया है और पौना इंच का हम बाहर की साइड से निशान लगाएँगे।
ये हम कटिंग करेंगे। बाहर की साइड से भी कट कर देंगे।
देखिए, ये प्यारा सा नेक हमारा कट के रेडी हो गया है। नेक कट करेंगे। देखिए, एक इंच का निशान लगाएँगे। सबसे पहले एक इंच का निशान लगाएँगे और एक इंच की ही हम चौड़ाई लेंगे। ऐसे ड्रॉ कर देंगे और एक इंच का हमने निशान लगाया था। एक इंच का ही हम ऐसे सीधे में निशान लगाएँगे। फिर वापस से हम एक इंच का निशान, पौने इंच का हम निशान लगा देंगे। नापेंगे इसको, ये पौने इंच का है तो दूसरे वाला भी हम पौने इंच का ही निशान लगा देंगे। एक इंच का हम ये वाला निशान लगाएँगे फिर से और इसको इसमें हम मिला देंगे। ये हमारा स्टेप नेक है।
ऐसे करके हम बाहर की साइड से निशान लगा देंगे, कट करेंगे।
देखिए, ऊपर से हम चार इंच का निशान लगा देंगे, ऐसे गोलाई करेंगे। देखिए, हमने ऐसे करके एक निशान लगा दिया है। अभी हम सवा इंच का, सवा इंच का और सवा इंच का एक निशान लगा देंगे और इसको हम ऐसे राउंड शेप देंगे। देखिए, राउंड स्टेप नेक।
दे दिया। अभी बाहर से सेम पौने इंच का निशान लगाएंगे और कटिंग कर देंगे। निशान जहाँ से हमने लगाया है वहीं से हम सेम कट करेंगे।
डिज़ाइन बड़ी ही आसानी से आप कर सक, कर सकते हैं। साढ़े तीन इंच पे निशान लगा देंगे। देखिए, साढ़े तीन इंच पे हमने निशान लगा दिया है और इसको हम ऐसे करके बाहर की तरफ़ हम ड्रॉ करेंगे। देखिए, अभी हम एक और राउंड लेंगे। देखिए, इसके बाद हम फिर से राउंड लेंगे और उसके बाद हम ऐसे वी शेप में ड्रॉ कर देंगे।
बाहर से सेम हम पौना इंच से निशान लगा देंगे और अभी हम कट करेंगे। जहाँ से हमने निशान लगाया है वहीं से हम सेम कट करेंगे।
देखिए, ये राउंड में हमने कट किया है। राउंड में हमने स्टेप नेक कट किया है। बहुत ही प्यारा लगता है ये डिज़ाइन। अभी हम वी राउंड नेक कट करेंगे। वी के लिए हम देखिए, ऊपर से हम ऐसे करके और वी में हम इसको ड्रॉ कर देंगे।
साइड से कट करेंगे। देखिए, ये हमारा बी राउंड नेक कट के रेडी हो गया है। अभी हम।
हम डीप मटका नेक कट करेंगे। उसके लिए हम गेन साढ़े तीन इंच पे हम निशान लगाएँगे। साढ़े तीन इंच का हाफ़ हमारा पौने दो इंच होता है तो वहाँ पे हम हाफ़ इंच का निशान लगाएँगे। ऐसे करके देखिए, हाफ़ इंच का हमने निशान लगाया है। हाफ़ इंच का निशान लगाएँगे। अभी हम यहाँ से भी इस लाइन से हम बाहर की साइड में जो भी हमारा अभी बचता है, साढ़े तीन इंच हमारा रहता है तो वहीं से हम पौने दो इंच पे निशान लगाएँगे और यहाँ पे हाफ़ ऐसे इसको लेके आएँगे और ऐसे हम डीप मटका नेक हम सेम पौने इंच का हम बाहर की साइड से निशान लगा देंगे। देखिए, हमारा कट के रेडी हो गया है। कट के रेडी हो गई हैं। ऐसे ही आप कोई भी सिंपल नेक बड़ी इजीली कट कर सकते हैं। सेम मेथड आप यूज़ कीजिए और बहुत ही आसानी से आप simple neck cutting करना सीख। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और subscribe करना मेरे चैनल को। Thank you for watching my video.